हेलो स्टूडेंट्स ओके इसमें हम कर रहे हैं रैशनल नंबर एक्सरसाइज 9.1 ठीक है? Question number one list five rational number between ठीक है? हमें क्या बताना है कि ये दो जो रैशनल नंबर है, इन दोनों के बीच में और पाँच रैशनल नंबर आपको लिखने हैं, ठीक है? और पाँच रैशनल नंबर लिखने हैं तो कैसे करेंगे? आप देखो, बहुत सारे बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं इन दोनों के बीच में, ठीक है? तो हम क्या करेंगे, ये जो वन एंड ज़ीरो है, इसको रैशनल नंबर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है? अब देखो, वन मतलब क्या होता है? माइनस वन अपॉन नीचे कुछ नहीं तो वन होता है, ठीक है? अब दूसरा ज़ीरो अपॉन नीचे कुछ नहीं तो क्या होता है? वन होता है, ठीक है? एक माइनस वन अपॉन वन, दूसरा ज़ीरो अपॉन वन। इन दोनों के बीच में छः रैशनल नंबर फाइंड करना है, पाँच रैशनल नंबर फाइंड करना है। तो हम डिनोमिनेटर को हम कोई बड़ा नंबर बनाएँगे, ठीक है? मान लो कुछ भी नंबर बना ले, ठीक है? मैं क्या बनाऊँगी इसको? सिक्स सेवन एट कुछ भी बना लो आप, ठीक है? क्योंकि वन है तो कुछ भी बना सकते हैं हम, ठीक है? तो हम क्या बनाएँगे इसको? फॉर एग्जांपल मान लो क्योंकि हम बीच में पाँच रैशनल नंबर चाहिए तो हम सिक्स बना सकते हैं, ठीक है? तो माइनस वन अपॉन वन को सिक्स, नीचे को सिक्स बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Minus six upon one six six, ठीक है? दूसरा जो है zero upon zero upon one को सिक्स बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई? सिक्स से मल्टीप्लाई, क्योंकि डिनोमिनेटर दोनों सेम बनाना है, ठीक है? सिक्स वन ज़ा सिक्स, वन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, तो ये क्या बन गया? एक बन गया माइनस सिक्स अपॉन सिक्स, दूसरा बन गया zero upon zero upon six. अब इन दोनों के बीच में हमें छः रैशनल नंबर फाइंड करना है, पाँच रैशनल नंबर फाइंड करना है। तो लिख सकते हैं इससे इससे बड़ा क्या होगा? माइनस फाइव अपॉन सिक्स, इससे बड़ा क्या होगा? माइनस फोर अपॉन सिक्स, इससे बड़ा माइनस थ्री अपॉन सिक्स, इससे बड़ा माइनस टू अपॉन सिक्स, इससे बड़ा माइनस वन अपॉन सिक्स। तो पाँच मिल गया, एक दो तीन चार पाँच। हमें कितने रैशनल नंबर फाइंड करने थे? पाँच रैशनल नंबर फाइंड करने थे, ठीक है, इस तरह से। अब देखो इसका सेकंड वाला पार्ट सेम बनेगा, ठीक है। सेकंड वाला बहुत इजी है, माइनस टू अपॉन ये क्या बनेगा वन, दूसरा माइनस वन अपॉन वन, इसको भी कोई नंबर बना लो, सेम नंबर बना लो, ठीक है, सिक्स बना लो सेम इसी तरह से, ठीक है। माइनस टू अपॉन वन, नीचे को सिक्स बनाने के लिए सिक्स से मल्टीप्लाई करो, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन सिक्स ज़ा सिक्स। दूसरा वाला क्या है आपके पास, माइनस वन अपॉन वन को सिक्स बनाने के लिए सिक्स मल्टीप्लाई, क्योंकि डिनोमिनेटर दोनों सेम होना चाहिए, ठीक है। वन सिक्स ज़ा सिक्स माइनस सिक्स, ठीक है, क्या बन गया आपका, पहला वाला नंबर बन गया माइनस ट्वेल्व अपॉन सिक्स, दूसरा वाला नंबर बन गया आपका माइनस सिक्स अपॉन सिक्स, ठीक है। इन दोनों के बीच में पांच रैशनल नंबर लिखो, minus eleven upon six, minus ten upon six, minus nine upon six, minus eight upon six, minus seven upon six, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, अब नेक्स्ट है आपका minus four upon five and minus two upon three. ठीक है, अब अगर किसी की नंबर, अब ये देखो इसमें डिनोमिनेटर दोनों डिफरेंट है, ठीक है, तब हम क्या करेंगे, इसको सेम बनाने के लिए दोनों का एलसीएम लेंगे। ठीक है, किसका, थ्री और फाइव का एलसीएम लेना है आपको। थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव ऐसे रहेगा, फाइव वन थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। एलसीएम जो है वो क्या आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है। ठीक है, जब एलसीएम फिफ्टीन आता है तो हमें क्या करना होता है, वैसे तो हमें बनाना होता है कि डिनोमिनेटर को लाइक बनाने के लिए हम एलसीएम फिफ्टीन लेंगे। ठीक है, अगर आप देखो इसमें, अगर मैंने फोर अपॉन फाइव को फिफ्टीन बना दिया, फाइव को फिफ्टीन बना दिया, थ्री को भी फिफ्टीन बना दिया, ठीक है, देख लो माइनस फोर अपॉन फाइव किसके साथ मल्टीप्लाई करो तो नीचे नीचे फिफ्टीन आ गया, थ्री के साथ फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व आ गया। दूसरे नंबर को minus two upon three, three five ज़ा फिफ्टीन, टू फाइव ज़ा माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन। तो ये माइनस ट्वेल्व और माइनस टेन बन गया। माइनस ट्वेल्व और माइनस टेन के बीच में सिर्फ एक ही रैशनल नंबर आएगा, minus eleven upon ten, eleven upon fifteen. लेकिन मुझे कितने रैशनल नंबर फाइंड करने हैं, पांच रैशनल नंबर फाइंड करने हैं, तो इसलिए डिनोमिनेटर को फिफ्टीन नहीं बना सकते, हमको कोई बड़ा बनाना पड़ेगा। फिफ्टीन की मल्टीप्लिकेशन में जो भी आता है, टेबल में जो भी आता है बड़ा सा नंबर, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा, क्योंकि ये दोनों एलसीएम है, ठीक है, ये इन दोनों का एलसीएम है, एलसीएम को टेबल, एलसीएम के टेबल में जो बड़ा सा नंबर आएगा वो बनाएंगे हम। थर्टी, थर्टी कम हो जाएगा, फोर्टी फाइव, ठीक है, तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, हम क्या बनाएंगे इसको, फोर्टी फाइव बनाएंगे। ठीक है, तो ये वाला जो है वो क्या हो गया, ये कैंसिल हो गया, तो हम क्या बनाएंगे, minus four upon five, denominator को फोर्टी फाइव बनाएंगे। ठीक है, फाइव को किसके साथ मल्टीप्लाई करो तो फोर्टी फाइव आता है, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, ठीक है, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। ठीक है, दूसरा नंबर क्या है आपके पास, minus two upon three, three को किसके साथ मल्टीप्लाई करो तो फोर्टी फाइव बनेगा, three one three five fifteen, three fifteen ज़ा, ठीक है, तो टू फिफ्टीन ज़ा करो, टू फिफ्टीन ज़ा थर्टी, ठीक है, थ्री फिफ्टीन ज़ा फोर्टी फाइव, क्या बन गया, thirty six upon forty five, thirty upon forty five. एक नंबर बना minus thirty six upon forty five, दूसरा नंबर बन गया आपका minus thirty upon forty five. इन दोनों के बीच में पांच नंबर आ सकते हैं, minus thirty five upon forty five, minus thirty four upon thirty five, sorry forty five, minus thirty three upon forty five, minus thirty two upon forty five, minus thirty one upon forty five. ये आ गया आपका पांच नंबर। ठीक है, इसका लास्ट क्वेश्चन आप खुद कोशिश करो। ओके, थैंक यू. बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में।